नमस्कार दोस्तों, उद्धव ठाकरे पर जो राजनीतिक संकट आया था वो कोई छोटा मोटा नहीं था। उनकी कुर्सी जाने की नौबत आ गई थी। अत्यधिक जब आत्मविश्वास होता है, अति आत्मविश्वास जब होता है, तो कई बार आदमी इसी तरह का संकट अपने लिए खड़ा कर लेता है जैसा उद्धव ठाकरे ने कर लिया था। जनवरी में भी विधान परिषद की दो सीटों के लिए चुनाव हुआ था। उद्धव ठाकरे चाहते तो उस समय विधान परिषद की सदस्यता ले सकते थे, पर शायद तब ना उद्धव ठाकरे को ना किसी दूसरे को इस बात का आभास था कि कोरोना संकट आएगा और उसके बाद लंबा लॉकडाउन पीरियड चलेगा, जिसकी वजह से न केवल विधान परिषद के बल्कि राज्यसभा तक के चुनाव स्थगित करने पड़ेंगे। बहरहाल पिछले 10-15 दिन शिवसेना के लिए, उद्धव ठाकरे के लिए, उनके संगी साथियों के लिए, उनके शुभचिंतकों के लिए बहुत तनाव भरे रहे हैं। दो दो बार कैबिनेट से प्रस्ताव पारित करके राजभवन भेजा गया। राज्यपाल के पास खुद ajit pawar और उनके साथ में कुछ दूसरे लोग गए, उनसे अनुनय विनय की कि अपने कोटे से वो उद्धव ठाकरे को नामित कर दें, लेकिन वो नहीं माने। तो सवाल ये है कि ये संकट टला कैसे और इस संकट को टलवाने में भूमिका किसकी रही? यानी संकट के समय उद्धव ठाकरे के काम कौन आया? आपको याद होगा जब अक्टूबर 2019 में हरियाणा के और महाराष्ट्र के चुनाव नतीजे आए थे, तब हरियाणा में भी भारतीय जनता पार्टी लटक गई थी, 40 सीटें आई थी 90 के सदन में। वहाँ तो सरकार बन गई, जननायक जनता पार्टी के नेता दुष्यंत चौटाला को डिप्टी चीफ मिनिस्टर बना करके, लेकिन यहाँ चूँकि शिवसेना मुख्यमंत्री पद चाहती थी, इसलिए भाजपा शिवसेना को एब्सोल्यूट मेजोरिटी मिलने के बावजूद सरकार नहीं बन रही थी। और जो अवरोध खड़ा हो गया था तब उद्धव ठाकरे की तरफ से एक बयान आया था कि अगर नरेंद्र मोदी और अमित शाह nitin gadkari को सुलह सफाई की जिम्मेदारी दे दें तो महाराष्ट्र में जो गतिरोध है सरकार बनने में, ये ख़त्म हो जाएगा। उस समय nitin gadkari को तो बीच में नहीं डाला गया, देवेंद्र फडणवीस पर ही सारी चीज़ें छोड़ दी गई। वहीं के भाजपा अध्यक्ष डील करते रहे और अल्टीमेटली गठबंधन टूट गया, क्योंकि शिवसेना हर हालत में मुख्यमंत्री पद चाहती थी और मुख्यमंत्री पद पर किसी शिवसैनिक को देखना चाहती थी। sharad pawar और कांग्रेस के प्रदेश स्तर के नेताओं ने चाल चली, भारतीय जनता पार्टी को महाराष्ट्र की सत्ता से बेदखल करने की, उसमें वो कामयाब रहे। उद्धव ठाकरे चीफ मिनिस्टर बन गए। हालांकि उद्धव ठाकरे अपने बेटे आदित्य ठाकरे को मुख्यमंत्री बनाना चाहते थे, पर एनसीपी और कांग्रेस इसके लिए तैयार नहीं हुई। मैंने nitin gadkari का उल्लेख इसलिए किया कि चाहे बाला साहब ठाकरे हों, चाहे उद्धव ठाकरे हों, चाहे राज ठाकरे हों, सबसे nitin gadkari के नज़दीकी रिश्ते रहे हैं और इन तीनों से ही नहीं, sharad pawar से भी, ajit pawar से भी nitin gadkari के व्यक्तिगत रिश्ते हैं और संकट के समय कई बार इस तरह के रिश्ते काम आते हैं। इस बार भी जब उद्धव ठाकरे ने ये देखा कि राजभवन से उनको हरी झंडी नहीं मिल रही है और राज्यपाल उन्हें विधान परिषद में अपने कोटे से नामित करने को तैयार नहीं हैं, तब उन्हें nitin gadkari याद आए, sharad pawar याद आए और अगर सूचना सही है तो sharad pawar, उद्धव ठाकरे, आदित्य ठाकरे, ajit pawar, इन चारों की एक मीटिंग हुई शिवाजी पार्क स्थित जो बाला साहब का स्मृति न्यास है उसके दफ्तर में।
और पर्दे के पीछे से sharad pawar की और उद्धव ठाकरे की इस पूरे संकट पर nitin gadkari से जो बातचीत चल रही थी कि कैसे रास्ता निकाला जाए, कैसे उद्धव ठाकरे की कुर्सी बचाई जाए, उस पर इन चारों के बीच गंभीर विचार विमर्श हुआ और आगे की रणनीति तय की गई। एक दिन पहले ही उद्धव ठाकरे डिजिटल मीडिया के जरिए, टेलीकॉन्फ्रेंसिंग के जरिए मीडिया से, लोगों से संवाद कर रहे थे और तब उन्होंने एक सवाल के जवाब में nitin gadkari की तारीफ भी की थी। और sharad pawar की nitin gadkari से बातचीत हुई, उद्धव ठाकरे की बातचीत हुई, nitin gadkari की दिल्ली में बातचीत हुई और उन्होंने ये कंफर्म किया कि राज्यपाल अपने कोटे से उद्धव ठाकरे को विधान परिषद में नॉमिनेट करने वाले नहीं हैं। sharad pawar का करीब करीब 50 साल का राजनीतिक अनुभव है। उन्होंने भी उद्धव ठाकरे के कान में ये बात डाल दी थी कि मेरा अनुभव ये कहता है कि भगत सिंह कोश्यारी आपको राज्यपाल कोटे से नामित नहीं करेंगे, क्योंकि उनके पास कुछ वैधानिक ठोस कारण हैं और राज्यपाल को कोई भी इसके लिए बाध्य नहीं कर सकता है, भले ही कैबिनेट ने दो-दो प्रस्ताव पारित करके राजभवन भेज दिए हैं। तय हुआ कि आगे का रास्ता देखा जाए, जो तनावपूर्ण संबंध अतीत में रहे हैं वो बर्फ किसी तरीके से पिघलाई जाए। 26 अप्रैल को उद्धव ठाकरे ने गडकरी की प्रशंसा की थी। 27 तारीख को ये चारों बाला साहब ठाकरे न्यास के दफ्तर में बैठे, इनकी गंभीर चर्चा हुई, आगे की रणनीति तय की गई। और इसके बाद जब गडकरी ने दिल्ली से पता लगा लिया कि गवर्नर उद्धव ठाकरे को नामित नहीं करने जा रहे हैं, तब उन्होंने ये भी पता लगाया कि फिर रास्ता क्या हो सकता है। और तब दिल्ली ने उनको सुझाया कि एक ही रास्ता है, जो विधान परिषद की 9 खाली सीटें हैं जिनका चुनाव लॉकडाउन की वजह से स्थगित किया गया है, उन पर चुनाव हो, तभी उद्धव ठाकरे विधान परिषद के सदस्य बच-, बन सकते हैं और तभी उनकी कुर्सी बच सकती है।
28 अप्रैल को उद्धव ठाकरे ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को फ़ोन घुमाया, उनसे बातचीत की, उनसे मदद मांगी और ये कहा कि अगर रास्ता नहीं खुला, वो विधान परिषद के सदस्य नहीं बने तो उनको इस्तीफा देना पड़ेगा और राज्य में एक राजनीतिक और संवैधानिक संकट खड़ा हो जाएगा। और बताते हैं कि उसके बाद रास्ते खुल गए। इस बीच शिवसेना की तरफ से दो नेता अलग-अलग समय पर जाकर के राज्यपाल से मिले, उनको लिखित में कुछ चीज़ें दी गई। इनमें एक एकनाथ शिंदे भी थे और एक और उद्धव ठाकरे के बड़े करीबी नेता थे। 29 अप्रैल को बताते हैं कि दिल्ली से मातोश्री के तार जुड़े, कुछ चीज़ों पर सहमतियां बनी और उसके बाद 30 अप्रैल को जो उद्धव ठाकरे के करीबी हैं मिलिंद नार्वेकर, वो राजभवन पहुँचे, उनकी मुलाकात हुई राज्यपाल से सुबह के समय और शाम को एकनाथ शिंदे गए। कुछ लिखित में चीज़ों का प्रदान हुआ, एक तरफा ही था, राज्यपाल को दी गई कुछ चिट्ठी दी गई और राज्यपाल ने उसी शाम को चुनाव आयोग से चिट्ठी लिख करके 9 खाली पड़ी विधान परिषद की सीटों पर चुनाव कराने का प्रक्रिया शुरू करने का अनुरोध किया। 1 मई को चुनाव आयोग की बैठक हुई सुबह 9:30 बजे। मुख्य चुनाव आयुक्त विदेश में हैं, वो टेलीकॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जुड़े और ऐलान हो गया कि विधान परिषद की जिन 9 सीटों पर लॉकडाउन के कारण, कोरोना संकट के कारण चुनाव स्थगित कर दिया गया था, उनकी प्रक्रिया शुरू होगी चुनाव की और 21 मई को ज़रूरत पड़ने पर मतदान होगा।
सत्रह मई तक तीसरे चरण का लॉकडाउन चलेगा। सत्रह मई तक बहुत सारी चीज़ें काबू में आने की संभावना है। जहाँ जहाँ रेड जोन है, ऑरेंज जोन है भारत में, उनके भी ग्रीन जोन में आने की संभावना व्यक्त की जा रही है। तमाम जो विशेषज्ञ हैं उनका कहना है कि जिस रफ्तार से कोरोना वायरस पर काबू पाया जा रहा है भारत में, सत्रह मई तक, बीस मई तक बहुत हद तक उसे काबू में कर लिया जाएगा और भारत भी कोरोना वायरस के संकट से उबर जाएगा। और लगभग उसी समय शिवसेना और उद्धव ठाकरे भी इस राजनीतिक संकट से बाहर आ जाएंगे। इक्कीस मई को विधान परिषद का चुनाव होगा और उद्धव ठाकरे चुन लिए जाएंगे। उनकी मुख्यमंत्री पद की कुर्सी बच जाएगी, उनकी सरकार भी बच जाएगी। तो एक बार फिर उद्धव ठाकरे को सियासी संकट से दो लोगों ने उबारा है, एक nitin gadkari और दूसरे sharad pawar। sharad pawar के रिश्ते नरेंद्र मोदी से भी हैं और nitin gadkari से भी हैं। अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें। और अभी तक अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकॉन को दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। और जो भी मेरे दर्शक इसको ज्वाइन करना चाहें, मेंबर बनना चाहें, उनके लिए भी ज्वाइन बटन है, वो ज्वाइन बटन पर जाकर के इसको ज्वाइन कर सकते हैं। नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद।